आज मैं एपिसोड के नाम से ये स्टार्ट कर रहे हूं निटिंग का इसमें मैं सबसे पहले जो है फंदे डालना सिखाऊंगी उनके लिए है ये जिनको बुनाई का शौक है लेकिन वो फंदे भी उनसे नहीं डल पाते किस तरह से फंदे डाले जाएंगे किस तरह से सीधा उ एपिसोड दूँगी आप उसी तरह से इसे देखना और इससे सीखने की कोशिश करना अगर आप बुनाई के शौकीन है तो आप जरूर बुन पाओगे चलिए देखते हैं किस तरह से फंदे डाले जाते हैं पहले मैं आपको ये सिंगल धागे की धागे से ही फंदे डालना है ये फंदा के छोटा हिससा तो हमारा बचा है इस चोटा हिससा है का हमारा इसको तो हमें किस साइड रखेंगे दें राइट आप हम और राइड साइड में हम ये जो उन ये गोले के साथ रहती है इसको इस तरह से पकड़ लेंगे और इसको देखे इस तरह से अंगुठा लाएंगे इस तरह से घुमाएंगे इस तरह से अंगुठा डाला इस तरह से घुमाया और देखे इस तरह से यहां डाला और इस वाल अब इस तरह से लेगे इस तरह डाला चोटे वाले टुपड़े को उपर से लिया और इस फंदे को सलाई से बाहर निकाल देगे और इस उनको खीच देते हैं चलिए फिर से दिखाऊंगी इस तरह से लेना है देखे यह उन सीधी है इस तरह से लेकर आओगा, आप नीचे की साइड रखोगे, इसे थम को ऐसे घुमाया, यहां से डाला ये, अब इस छोटे वाले टुकड़े वाली गूल को हमने इसके उपर से लिया, और इस वाले हिस्से को इस सलाई से इस तरह से निकाल देंगे, बहुत इजी है ये डालना देखें, फिर से देखें, सीधा पकड़ा उनको, अंगूठे को इस तरह से लेकर आएंगे नीचे की साइड से, इस तरह से घुमा देंगे, एक बल सा जाए इस हमारी उन में, और यहां पर इसको डालेंगे, फिर इस छोटे हिस्से को उपर से लेंगे, और इस को हम सलाई स इस तरह से बाहर निकाल देंगे, और इस वाली उनको इस तरह से खेच देंगे, चलिए फिर एक बार में आपको दिखा रही हूं, इस तरह से लाएंगे, देखें, सीधी उन पकड़ी हमने, अंगूठे को इसको उपर लिया, इस तरह से नीचे को घुमाया, इस तरह से बन अंगुठे में ही रखना है इस उनको भी छोटा वाला टुपड़ा उपर से घुमाना है इस वाली उनको पकड़कर इसके सलाई के बाहर को निकाल देना है और इस उनको हमने खीच देना चलिए फिर से दिखा रही हूं सीधा पकड़ेंगे उनको इस तरह लिया बाहरी में डाला छोटे टुपड़को लिया इसके ओपर से और इसको बाहर निकाल दूपर मेरा भी सिंगल उन दिखाये हैं तब तरह से मैं आपको डबल उन करके फंदे डालना सिखाऊंगी कि डबल बूल करके किस तरह होगा है मैं आपको डबल फंदे डबल उन करके फंदे डालना सिखाऊंगी देखे ये जो हमारा ये वाला हिस्सा है इसको इस तरह से रखेंगे यहां पर इसको डबल कर लिया जितनी इस ट Presta's कि पलंखेंगें बढ़ दाली है उतनी को हमने डबल कर लेना है और एकर देखें इस तरह से फिर से फंदा लगाएंगे हम कि में बड़ा बार करकतिस्टा इस इस फंदे के पास रहने चाहिए हमने इसमें इस double वाली वूल को तो हम right side रखेंगे और जो ये single वाली है जिसमें ये हिस्सा होता है इस single वाली को हम ये left side रखेंगे तो आप डबल वाली देखे साइड को हमने इसी तरह से अंगुठे पर लेना है इस तरह और ये सिंगल वाली बूल उपर से निकाली और इस डबल वाली को नीचे पलड देंगे फिर से इस डबल वाली को लेंगे इस तरह से अंगुठा गुमा कर विस सिंगल वाली गूल डाली हमने और इस डबल वाली को सलाई से बाहर निकाल कर इसको हमने खीच दिया एक फिर से इस तरह से टेए सीझी दिर 50 और फिर यहां कि दधिया फिर से इस तरह से घुमाया दाला हुआ फिर से इस तरह से टालेंगे है शे डबल वाला हिस्सार और लोर कि आ इस को सालनों कर निकाल दिने में दो धार फंद्न眂 है तो यहां पर बहुत अच्छा सा यह बॉर्डर की जो यह किनारी आती है यह बहुत ही खूशूरत सी बनकर आएगी तो दोनों तरीके मैंने आपको बताए हैं एक दो बार और एक फंदा बताए देते हुम आपको सीधा रखा आप फंदे डालना सीखिए फिर इसके बाद जो मैं नेक्स्ट एपिसोड दूँगी उसमें मैं आपको सीधा और उल्टा चिखाऊंगी किस तरह से सीधी और उल्टी बुनाई बुनते हैं उमीद है अगर आपको शौक है तो आप जरूर सीख पाओगी बहुत मुझे कमेंट्स आते हैं कि हमें बुनाई नहीं आती है मुझे वाटसब कमेंट्स करते हैं कि हमें बुनाई नहीं आती है किस तरह से बुने तो आप इसे जरूर देख कर सीख पाएंगी तो guys कैसा लगा आपको मेरे ये एपिसोड अगर आपको मेरे ये एपिसोड पसंद आया हो तो please मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और comments करके बताएं कि आपने फंदे डालना सीखा या नहीं मेरी next episode आने तक thanks